लोकमान्य तिलक जी को एक दिन रियलाइज़ हो गया कि पूना में काम करके मुझे कुछ नहीं होगा, मुझे मुंबई में आना पड़ेगा और मुंबई के एल्फिंस्टन कॉलेज में उन्होंने अपनी एडमिशन ले ली। जब वो एल्फिंस्टन कॉलेज में आए और यहाँ पे जब उन्होंने मुंबई में जब पढ़ना शुरू किया तो वो एक गिरगांव में, मुंबई के, दक्षिण मुंबई के गिरगांव में एक केलकर नाम के आदमी के घर में रहते थे एज अ पेइंग गेस्ट। और जो केलकर नाम के आदमी के घर में रहते थे तो सालों गुजर गए और बहुत सालों बाद हमको ऐसे पता चला, मतलब जो हमें आज जानकारी है कि ये जो केलकर थे तो केलकर जी के घर के बेसमेंट में उनके, उन्होंने पिस्तौल बनाने का एक फैक्ट्री चलाई थी। अब ये समझ में नहीं आता और इसके बारे में हमें कुछ जानकारी नहीं है कि जब ये पूना से मुंबई आए तब ये केलकर जी के घर में ही क्यों ठहरे, और केलकर जी जो थे उनके घर में कई सालों बाद पिस्तौल बनाने की फैक्ट्री कैसी पाई गई। तो ये सब जो चीज़ें हैं, ये सो जब सीक्रेट्स हैं, ये सीक्रेट जो है ये लोकमान्य तिलक जी के साथ ख़त्म हो गई। पर इतना हम ज़रूर जान सकते हैं कि उनके ये सब करने के पीछे एक बहुत बड़ी प्लानिंग थी, उनके ये सब करने के पीछे एक बहुत बड़ी सोच थी और वो सोच उनके जो आधुनिक भारत का जो उनका सपना था, वो सपना जो है, वो सपना आज पूरा करने की जिम्मेदारी हम और आप पे है।